Hello, the students of six, sixth class are welcomed in the class of O P Saini sir. आज मैं आपको मैथ्स में ROMAN NUMERALS पढ़ाने जा रहा हूँ। इसमें rs aggarwal की बुक में ये exercise 1G है। तो देखिए ROMAN NUMERALS में होता क्या है। ROMAN NUMERALS में 7 बेसिक NUMERALS होते हैं और उन 7 NUMERALS से ही, 7 नंबर से ही सारे नंबर्स बन जाते हैं। अब ये 7 NUMERALS हैं हमारे, ये इसमें ROMAN NUMERALS that is Hindu Arabic NUMERALS जो हम पढ़ते हैं 1 2 3 उनको बोलते हैं हम हिंदू अरेबिक NUMERALS और ROMAN NUMERALS। वन, वन के लिए आई हम बनाते हैं, फाइव, फाइव के लिए वी, टेन, टेन के लिए एक्स यूज होता है, 50 के लिए एल, 100 के लिए सी, 500 के लिए डी और 1000 के लिए एम। इस तरह से ये 1, 5, 10, 50, 100, 500, 1000, इनके लिए जो नंबर्स हैं हमारे I, V, X, L, C, D, M, ये 7 नंबर्स हैं और इन 7 नंबर्स से ही सारे NUMERALS हमारे बन जाते हैं। अब इस NUMERALS को लिखने के लिए कुछ रूल्स हैं। फर्स्ट रूल है रिपीटेशन मीन्स एडिशन। अगर ROMAN NUMERAL में कोई भी नंबर आपका रिपीट होता है तो उसका मीन्स एडिशन होता है। जैसे ये 10 है, इसके बाद एक और नंबर हमने ऐड कर दिया तो ये क्या हो जाएगा, इसका मीन्स हो जाएगा 10 प्लस 10 दैट इज 20। ठीक है? या आपने लिखा 1 1, it means 1 plus 1 that is 2। या आप लिखते हैं सी डबल सी, तो it means 100 plus 100 that is 200। इस तरह से ROMAN NUMERALS में क्या होता है, रिपीटेशन मीन्स होता है आपका एडिशन। अब इसमें क्या है, रिपीटेशन में भी कुछ रूल्स हैं। फर्स्ट रूल्स है only I, X, C, M can be repeated. हम आई यानी 1 नंबर के लिए, एक्स 10 के लिए, सी 100 के लिए एंड एम 1000 के लिए इन्हीं को रिपीट कर सकते हैं। ठीक है? इसके अलावा किसी भी नंबर को हम रिपीट नहीं कर सकते। यानी इसमें कौन से बच्चे आपके, आई हो गया, वी को कभी रिपीट नहीं कर सकते हम, एक्स हो गया, एल को रिपीट नहीं कर सकते और डी को रिपीट नहीं कर सकते। तो सेकंड रूल क्या हो गया, ये आ गया आपका V L D never repeated. जो नंबर हमारे बचे थे वो कभी भी रिपीट नहीं होंगे। थर्ड है no symbol can be repeated more than 3 times. किसी भी सिंबल को हम 3 टाइम्स से ज़्यादा रिपीट नहीं कर सकते। जैसे अभी हम लिखते हैं यहाँ पर किसी भी नंबर को हम मोर देन 3 टाइम्स लिखें, जैसे ये था आपका 10 10 10 10, 4 टाइम्स रिपीट किया हमने तो ये हो जाना चाहिए 10 plus 10 plus 10 plus 10, that is 40। But it is wrong, ऐसा नहीं होता। अगर आप ऐसा करेंगे तो ये रॉन्ग होगा। कोई भी नंबर ज़्यादा से ज़्यादा हम 3 टाइम्स उसको रिपीट कर सकते हैं, 3 टाइम्स से ज़्यादा कभी किसी को रिपीट नहीं करेंगे। इसके बाद होता है सब्ट्रैक्शन। सब्ट्रैक्शन क्या होता है, किसी नंबर के साथ होता है। तो इसमें V L D never subtracted, V यानी 5 के लिए है, एल 50 के लिए और डी आपका 500 के लिए। ये कभी भी सब्ट्रैक्ट नहीं होते। <clears throat> तो यहाँ आपने देखा था V L D never repeated, ना तो ये रिपीट होते हैं यानी ऐड होते हैं और ना ही ये सब्ट्रैक्ट होते हैं। अब 1 can be subtracted from V and X only. अगर हम 1 को सब्ट्रैक्ट करना है, हमें आई को सब्ट्रैक्ट करना है 1 को, तो इसको क्या कर सकते हैं, या तो वी से सब्ट्रैक्ट करेंगे या एक्स से करेंगे। इसके अलावा किसी नंबर से इसको सब्ट्रैक्ट नहीं करेंगे। X can be subtracted, X 10 के लिए होता है। इसको जब हम सब्ट्रैक्ट करेंगे तो क्या करेंगे, या तो एल में से सब्ट्रैक्ट करेंगे या सी में से करेंगे। It means या तो 50 से सब्ट्रैक्ट करेंगे या 100 से करेंगे। इसके अलावा किसी भी नंबर में से एक्स को सब्ट्रैक्ट नहीं करेंगे। C can be subtracted from D and M only. C को हम यानी 100 को सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं हम डी से यानी 500 से, और एम से यानी 1000 से। इस तरह से ये कुछ रूल्स थे, इनके बेस पर ही हम किसी भी दिए हुए हिंदी अरबिक नंबर को रोमन में या रोमन को हिंदी अरबिक में चेंज कर देते हैं। अब हम देते हैं exercise 1G का question number 1, express each of the following as a Roman numeral. जो नीचे नंबर लिखे हुए हैं उन सबको हमें रोमन न्यूमरल में लिखना है। अब देखिए क्या नंबर है आपके। फर्स्ट नंबर है 2। 2 क्या है, इसमें इसको हम करें तो ये होगा आपका 1 प्लस 1। इसको 1 को 2 टाइम्स रिपीट कर देंगे तो 1 1, इस तरह से ये आपका 2 हो जाएगा। 8, 8 के लिए देखिए 8 क्या है हमारा, 5 प्लस 3, इसको रिपीट कर देते हैं तो क्या होगा ये आपका, ये होगा 5 के लिए वी और 3 के लिए 1 को 3 बार हम रिपीट करेंगे तो इस तरह से हो जाएगा आपका 8। इसके बाद है 14। 14 में क्या होगा, 10 प्लस 4। अब देखिए 10 क्या है, 10 होता है हमारा एक्स, 4 क्या होता है वी, और वी में से 1 को इधर कहें सब्ट्रैक्ट कर दिया थे 1 को तो 4 हो जाता है। वी 5 है, 1 को हमने सब्ट्रैक्ट कर दिया आई को यहाँ तो ये 4 हो जाता है। इसलिए 14 जब हम लिखेंगे तो ये आपका ये नंबर 14 हो जाएगा। <clears throat> अब लिखते हैं 29। 29 में होगा, आप ऐड करें तो 20 प्लस 9 लिख सकते हैं। अब इसको लिखेंगे तो 20 के लिए क्या करेंगे, रिपीटेशन होगा ट्वेंटी होगा हमारा टेन प्लस टेन। तो इसमें हम क्या कर सकते हैं, ट्वेंटी के लिए ये आप लिखें तो ये भी लिख सकते हैं इसमें टेन प्लस टेन प्लस नाइन। तो जब हम इसको लिखेंगे तो क्या होगा, टेन प्लस टेन रिपीट हो गया और ये नाइन आपका ये हो गया। तो इस तरह से हो जाएगा ट्वेंटी नाइन। थर्टी सिक्स, इसमें आप देखें क्या है, टेन थ्री टाइम्स रिपीट हो रहा है तो ten plus ten plus ten plus six के लिए फाइव और प्लस वन। तो इसको क्या करेंगे रिपीट, जब हम उसमें करेंगे तो ten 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 three times repeat होगा तो टेन के लिए एक्स, फिर एक्स हो गया, इसके लिए फाइव we और वन इसमें ऐड हो जाएगा। तो इस तरह से ये आपका थर्टी सिक्स हो जाएगा। अब लेना है फोर्टी थ्री। फोर्टी थ्री में अगर हम टेन को लेते हैं तो फोर टाइम्स रिपीट होगा और कोई भी नंबर थ्री टाइम्स से ज़्यादा रिपीट होता नहीं है, इसलिए इसको क्या करेंगे हम फिफ्टी माइनस टेन फोर्टी के लिए, यानी फिफ्टी माइनस टेन क्या हो गया हमारा, ये फोर्टी हो जाएगा और इसमें थ्री ऐड कर देंगे। तो क्या करेंगे अब देखिए, फिफ्टी के लिए होता है आपका एल और इसमें से क्या हुआ टेन माइनस करना है तो टेन को इसकी लेफ्ट हैंड साइड में लिखेंगे तो ये हो जाएगा आपका फोर्टी और थ्री के लिए वन को थ्री टाइम रिपीट करेंगे तो ये आ जाएगा आपका फोर्टी थ्री। फिफ्टी फोर, फिर इसमें फिफ्टी लेना है तो इसका हो जाएगा फिफ्टी प्लस फोर, तो इसका फिफ्टी के लिए एल, फोर के लिए वी और इसमें से वन यहाँ सब्ट्रैक्ट हो जाएगा तो ये फोर हो जाता है, तो ये हो जाएगा आपका क्या फिफ्टी फोर। अब आता है सिक्सटी वन। सिक्सटी वन में क्या होगा, फिफ्टी प्लस टेन और प्लस वन। तो देखिए क्या लिखेंगे, पहले लिखें हम फिफ्टी, इसके बाद टेन, इसके बाद वन, तो ये हो जाएगा सिक्सटी वन। सेवेंटी थ्री, सेवेंटी थ्री के लिए फिफ्टी प्लस टेन प्लस टेन और प्लस हो जाएगा आपका थ्री। तो देखिए क्या होगा, फिफ्टी एल हो गया, ten ten three, that is ये हो जाएगा आपका सेवेंटी थ्री। अब हम लेते हैं एट्टी वन के लिए। एट्टी वन के लिए क्या है फिफ्टी, फिर इसके बाद थ्री टाइम्स जो हम टेन को रिपीट करेंगे क्योंकि कोई भी नंबर थ्री टाइम रिपीट हो सकता है, इसके बाद वन। तो इसका क्या होगा फिफ्टी टेन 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 और वन, ये आपका हो जाएगा फिफ्टी एट्टी वन। इसके बाद नेक्स्ट पार्ट है इसका नाइन्टी वन। नाइन्टी वन के लिए क्या होगा देखिए, इसके लिए होगा नाइन्टी प्लस वन। अब नाइन्टी के लिए क्या होता है, नाइन्टी करने के लिए हो जाएगा आपका हंड्रेड माइनस टेन, प्लस वन ये होगा। तो इसको क्या करेंगे हम, हंड्रेड सी, इसमें से माइनस टेन एक्स यहाँ हो जाएगा, ये हो गया नाइन्टी, वन के लिए वन, इस तरह से ये आपका नाइन्टी वन हो जाएगा। अब लेना है हमें नाइन्टी फाइव, इसको भी इसी तरह करेंगे नाइन्टी प्लस फाइव, नाइन्टी के लिए वही हंड्रेड में से टेन माइनस करेंगे हम और प्लस कर देंगे इसमें फाइव, तो ये हो जाएगा आपका सी हंड्रेड हो गया, टेन माइनस हो गया तो नाइन्टी और फाइव इसमें फिर ये प्लस हो जाएगा, तो इस तरह से ये हो जाएगा आपका नाइन्टी फाइव। अब है नाइन्टी नाइन। अब ज़्यादातर क्या करते हैं स्टूडेंट्स के नाइन्टी नाइन के लिए हंड्रेड में से वन माइनस कर देते हैं, लेकिन अभी हमने बताया था वन को हम जो हंड्रेड से माइनस नहीं कर सकते, तो इसलिए में क्या होगा इसमें नाइन्टी प्लस नाइन, नाइन्टी के लिए हम यही सेम प्रोसेस करेंगे सेम हंड्रेड माइनस टेन के लिए, तो सी इससे पहले एक्स कर देंगे और नाइन के लिए ये आपका नाइन होता है, तो इससे ही हो जाएगा आपका नाइन्टी नाइन। इसका होता है हंड्रेड एंड फाइव, इसका हो गया हंड्रेड प्लस फाइव, हंड्रेड के लिए सी होता है प्लस फाइव, इसके बाद फाइव हो जाएगा, तो ये आपका हो जाएगा हंड्रेड एंड फाइव। और लास्ट में है हंड्रेड एंड फोर्टीन, तो हंड्रेड प्लस टेन प्लस फोर, जब इसको हम करेंगे तो हंड्रेड के लिए सी, टेन के लिए एक्स और फोर के लिए ये आपका फोर, we से पहले आई, तो इस तरह से हंड्रेड एंड फोर्टीन हो जाएगा। इसमें लेते हैं हम question number two. Question number two है express each of the following as a Roman numeral. इसमें कुछ नंबर्स दिए हुए हैं। फर्स्ट में है आपका वन हंड्रेड सिक्सटी फोर, सेकंड है वन हंड्रेड नाइन्टी फाइव, थर्ड है टू हंड्रेड ट्वेंटी सिक्स, फोर्थ है थ्री हंड्रेड फोर्टी वन, फिफ्थ है फोर हंड्रेड सेवेंटी फाइव, सिक्स है इसमें फाइव हंड्रेड नाइन्टी सिक्स और सेवन है सिक्स हंड्रेड इलेवन और एट्थ नंबर है हमारा नाइन, एट्थ नंबर है सेवन हंड्रेड फिफ्टी नाइन। तो देखिए इसको हम करने के लिए क्या करेंगे, वन हंड्रेड सिक्सटी फोर को जब हम करेंगे तो क्या होगा, hundred plus fifty plus ten plus four, इस तरह से इसको हम बनाएंगे। तो हंड्रेड के लिए सी, फिफ्टी के लिए एल, एक्स और फोर, ये नंबर आपका हो जाएगा हंड्रेड एंड सिक्सटी फोर। इसके बाद है वन हंड्रेड नाइन्टी फाइव, इसमें क्या होगा, one hundred plus fifty plus forty plus five. अब फिफ्टी फोर्टी के लिए क्या कर सकते हैं हम, इसको डायरेक्ट यहाँ नाइन्टी करेंगे तो क्या होगा, ये हो जाएगा वन हंड्रेड प्लस नाइन्टी और प्लस फाइव। तो इसमें क्या होगा, हंड्रेड के लिए सी, नाइन्टी के लिए एक्स सी, ये हो गया आपका नाइन्टी और फाइव हो गया ये। इस तरह से ये नंबर आपका हो जाएगा वन हंड्रेड नाइन्टी फाइव।
इसके बाद है 226। इसको जब हम ऐड करेंगे तो ये हो जाएगा 100 करेंगे, इसके बाद फिर 100 ऐड कर सकते हैं इसमें, फिर करेंगे 10, इसके बाद फिर 10, इसके बाद 6, इसके बाद होगा इसमें 5 और फिर होगा 1। तो देखिए किस तरह से नंबर होगा ये आपका। 200 के लिए सी, फिर सी, फिर 10, फिर 10, इसके बाद 5 और 1। इस तरह से ये नंबर हो जाएगा आपका 226। इसके बाद लेते हैं हम 341। तो इसके लिए 100 प्लस 100 प्लस 100 प्लस 40 और प्लस 1। तो क्या होगा, 100 के लिए सी, फिर सी, फिर सी, इसके बाद 40, 40 के लिए होता है एक्स एल और 1 ये हो गया। तो ये नंबर हो जाएगा आपका 341। अब आता है 475। 400 के लिए क्या करेंगे, ये होगा 400 लिखने के लिए 500 माइनस 100, ये हो जाएगा आपका 400 प्लस 70 के लिए 50 प्लस 10 प्लस 10 प्लस 5। तो देखिए क्या नंबर होगा, पहले 500, 500 के लिए होता है आपका डी, इसमें से 100 माइनस करना है तो सी इससे पहले आ जाएगा, ये ये हो गया 400। इसके बाद 50 के लिए एल, फिर आपका 10, फिर 10 और इसके बाद 5। तो ये जो नंबर है हमारा ये कितना हो जाएगा, C D L X X V, ये हो जाएगा आपका 400। ये हो गया 50 60 75। अब हम लेते हैं 596। तो इसमें 500 प्लस 50, अब 50 हम नहीं लेंगे तो डायरेक्ट 90 हो जाता है, तो इसमें करेंगे हम 90, इसके बाद 5, इसके बाद 1। तो देखिए क्या होगा, 500, 500 के लिए हो गया आपका डी, इसके बाद 90, ये होता है एक्स सी 5 वी और 1 ये, तो ये नंबर हो जाएगा आपका 596। इसके बाद लेते हैं 611। तो ये 500 करेंगे, इसमें फिर 100, फिर 10, फिर 1। इस तरह से हम इस नंबर को जब हम करेंगे तो ये नंबर हो जाएगा आपका 500 के लिए डी, 100 के लिए सी, 10 के लिए एक्स और 1, ये D C X one I, D C X I हो जाएगा आपका 611। अब ये लास्ट नंबर बचा हमारा 759। तो इसमें 500 हो गए प्लस 100 प्लस 100, ये हो गए आपके 700। इसके बाद 50, फिर 9। तो देखिए क्या होगा, 500 के लिए डी, इसके लिए 100 के लिए सी, फिर 100 के लिए सी, 50 के लिए एल और फिर ये 9 आपका। तो इस तरह से ये नंबर हो जाएगा ये 9 है, तो 759। इस तरह से आपने ये नंबर्स को जो हिंदू अरबिक नंबर्स में दिए हुए थे हमने रोमन नंबर्स में लिखे। क्वेश्चन नंबर 3 है write each of the following as a Hindu Arabic numeral. ये रोमन नंबर्स में गिवन है, इनको हमको हिंद-, हिंदू अरबिक में लिखना है। तो देखिए क्या करेंगे, इसको भी इसी तरह एक्सपेंड करके हम कर सकते हैं। ये क्या है आपको एक्सपेंड करें, 10 10 5 1 1, तो ये क्या हो गया 10 प्लस 10 प्लस 5 प्लस 1 प्लस 1, क्या हो जाएगा इसको हम करेंगे तो 10 20 25 26 27, इस तरह से ये नंबर आपका हो जाएगा 26। इसको देखिए क्या करेंगे, ये भी 3 टाइम्स एक्स है तो ये 10 प्लस 10 प्लस 10 प्लस ये आपका 4 है पूरा, तो प्लस 4 क्या हो जाएगा 30 और ये 34 हो गया आपका। इसमें देखिए 50, 50 में से 10 माइनस हो रहा है तो ये है 50 माइनस 10 शुरू में, ठीक, प्लस 5, इसको हम लिख सकते हैं 50 माइनस यानी 40 प्लस 5 हो गया ये आपका, that is इसका हो जाएगा आंसर 45। इसका आंसर ये हो गया, इसका 34 हो गया, इसका आंसर हो गया आपका 45। इसमें देखिए 50 प्लस क्या है आपका 5 माइनस 1, 5 माइनस 1 है यानी ये हो जाएगा आपका 50 प्लस 4, तो ये हो जाएगा 54। इसको देखिए ये 50 प्लस 10 प्लस 10 प्लस 4 है तो क्या हो जाएगा 50 60 70 74। इसको देखिए ये क्या है 100 सी होते हैं, 10 माइनस हो गए इसके क्योंकि ये आपका लेफ्ट साइड में हो गया, तो ये हो गया 100 माइनस 10 प्लस 1, इसको हम लिख सकते हैं 100 माइनस 10 यानी 90 प्लस 1, 91 हो जाएगा ये आपका। इसके बाद इसमें देखिए 10 माइनस 100 माइनस 1 10, ये हो गया आपका। इसके बाद है प्लस 5 और इसके बाद फिर प्लस 1, 5 प्लस 1, तो कितना हो जाएगा ये हो गया 90 plus 5 plus 1 that is 96। इसमें आप देखें 100 प्लस 10 प्लस 1 तो कितना हो जाएगा ये 100 110 1, तो कितना हुआ 111। इसमें नेक्स्ट पार्ट देखिए, इसमें नाइन्थ पार्ट में है सी एल आई वी, सी यानी 100 plus L 50 plus I V ये होता है 4, तो कितना होगा आपका ये हो जाएगा 154।
आंसर। इसमें देखिए, इसमें सी सी एक्स एक्स, सी पहले हंड्रेड, फिर दूसरा सी हंड्रेड, इसके बाद टेन, फिर टेन, इसके बाद ये फोर, तो ये हो जाएगा hundred, two hundred, two hundred ten, two hundred twenty, two hundred twenty four. इसमें देखिए, इसमें ट्रिपल सी है तो ये hundred plus hundred plus hundred plus fifty plus ten plus five, तो थ्री हंड्रेड फिफ्टी सिक्सटी फाइव, ये हो जाएगा थ्री हंड्रेड सिक्सटी फाइव। इसका क्या होगा, देखिए इसमें सी डी, डी होता है हमारा फाइव हंड्रेड, इसमें से सी हंड्रेड यानी माइनस हो रहा है, तो फाइव हंड्रेड में से हंड्रेड माइनस हो गया और प्लस क्या है टेन प्लस फोर, इसको हम लिख सकते हैं, ये हो गया आपका four hundred plus ten plus four और इसका आंसर हो जाएगा फोर हंड्रेड फोर्टीन। ये आपके आंसर हो रहे हैं। इसमें देखिए सी डी एल, ये फाइव हंड्रेड माइनस हंड्रेड हो गया, इसके बाद प्लस हो गया फिफ्टी, प्लस हो गया टेन और प्लस हो गया फोर, तो कितना हो जाएगा, ये हो गया four hundred plus fifty, four hundred fifty sixty four, तो ये हो जाएगा फोर हंड्रेड सिक्सटी फोर। इसमें देखिए डी आपका five hundred plus five plus one, इसको जो हम करेंगे तो होगा फाइव हंड्रेड सिक्स। इसमें देखिए ये D five hundred plus hundred plus hundred C C के लिए, एल के लिए प्लस फिफ्टी, एक्स के लिए टेन, फिर फाइव, इसके बाद वन, तो ये हो जाएगा five hundred, six hundred, seven hundred, fifty, sixty five, sixty six, seven hundred sixty six, ये आंसर इसमें आपका हो जाएगा। अब देखिए question number four, show that each of the following is meaningless, give reason in each case. ये फोर क्वेश्चन हैं, फोर आर मीनिंगलेस हैं, इनका कोई मीनिंग नहीं है, आपको इसको बताना है, इसका रीजन देना है। तो देखिए हम फर्स्ट केस को देखते हैं। फर्स्ट केस में क्या है, सी में से के लेफ्ट में वी है, यानी सी को में से वी को सब्ट्रैक्ट किया जाता है, लेकिन रूल्स में हमने बताया था कि वी को हम कभी सब्ट्रैक्ट नहीं करते, तो इसका रीजन हो जाएगा V is never subtracted, B को किसी भी नंबर में से सब्ट्रैक्ट नहीं करते, इसलिए यहाँ पर ये आपका रॉन्ग है। सेकंड क्वेश्चन में है I L, यानी एल फिफ्टी में से वन को सॉल्व किया है, वन को हम क्या कर सकते हैं, फाइव में से और टेन में से सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं, फिफ्टी में से नहीं कर सकते, इसका रूल्स बताया था। तो one can be subtracted from V यानी 5 एंड एक्स 10 ओनली। 1 को हम जो है क्या कर सकते हैं, हम इस 1 को 5 से और एक्स से यानी 10 से ही सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं, 50 में से नहीं कर सकते। इसमें देखिए, इसमें क्या है आपका वी वी वन वन वी है। अब वी को हम कभी भी रिपीट नहीं करते, इसका रूल्स था वी एल एंड डी, याद दिलाने पीछे क्या था, never be repeated, never repeated, इनको हम कभी भी रिपीट नहीं करते और यहाँ पर ये रिपीट कर दिए गए हैं इसलिए ये रॉन्ग है। इसके बाद देखिए इसमें क्या है, टेन, टेन के पहले 9 लिखा हुआ है, तो 10 से की लेफ्ट साइड में कभी भी 9 नहीं लिखा जाता, तो 9 can not be written, can not be written to the left side of X, यानी इसको हम एक्स की लेफ्ट साइड में कभी भी नहीं लिख सकते। इस तरह से आज मैंने आपको ये ROMAN NUMERALS की एक्सरसाइज फिनिश की। आई होप आपकी समझ में आ गया होगा। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आ रही है तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। और इसी तरह की वीडियो आपको एवरी मंडे और थर्सडे को अबाउट 3:30 मिलती रहेंगी। Thank you.